जगाधरी में पानी निकासी ना होने से ग्रामीणों में रोष है और इसी रोष के चलते ग्रामीणों ने जाम लगा दिया। सड़क के बीच धरने पर बैठ गई है महिलाएँ और ग्रामीणों का प्रशासन पर एक बड़ा आरोप सामने आया। कहा यह गया कि बार बार प्रशासन को शिकायत कर चुके हैं, लेकिन समस्या का समाधान हो नहीं रहा है और अब समाधान होने तक रोड जाम की चेतावनी दी गई है। अब देखना होगा कि रोड जाम करने के बाद जब जनता को इतनी परेशानियाँ पेश आ रही हैं, तब प्रशासन की तरफ से क्या कदम उठाए जाते हैं। पहली बात तो देखिए, ये तो तय है कि पुलिस प्रशासन मौके पर पहुंचेगा और साथ ही साथ महकमे के अधिकारियों को भी साथ लिया जाएगा और प्रयास होगा कि ग्रामीणों को समझा बुझाकर जाम खुलवाया जाए। लेकिन ग्रामीणों ने भी जिस तरह से मोर्चा खोला है उसको लेकर जरूर साफ करते नजर आए हैं कि बार बार वो प्रशासन से गुहार लगा चुके हैं। जब उनकी गुहार नहीं सुनी गई तब उन्होंने ये कदम उठाया है। अब रोड जाम कर दिया है, महिलाएँ धरने पर बैठी हैं और जाम लगा दिया गया है। बाकायदा एक ट्रैक्टर को भी सड़क के बीचों बीच खड़ा किया गया है। जगाधरी में पानी की निकासी ना होना लोगों के लिए परेशानी का सबब बन गया है। बरसात के इस मौसम में जगह जगह पानी जमा हो गया है, जिससे कि लोगों को एक तो आने जाने में दिक्कतें हो रही हैं, दूसरा इस मौसम में मच्छर बहुत ज्यादा हो गए हैं और तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए, एक तो कोरोना काल, उसके बाद डेंगू का आंकड़ा भी कहीं ना कहीं बढ़ता नजर आ रहा है और इसी बीच पानी का इकट्ठा होना, इसमें मच्छर पनपना और मलेरिया जैसी और भी कई घातक बीमारियां हैं जिनको लेकर लोगों में डर है। अब प्रशासन क्या करेगा ये बड़ा सवाल है, क्योंकि प्रशासन की तरफ से प्रयास तो होगा कि रास्ते को खुलवाया जाए, क्योंकि जाहिर सी बात है कि आम जनता को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो जगाधरी में पानी की निकासी ना होने से ग्रामीण परेशान हैं। ग्रामीणों का आरोप है प्रशासन से बार बार गुहार लगा चुके हैं, लेकिन समस्या जस की तस बनी हुई है और अब ग्रामीणों ने रोष जाहिर किया है। सड़क पर महिलाएँ बैठ गई हैं धरना देकर और कहा यह गया कि समस्या का समाधान होने तक अब ये धरना जारी रहेगा। तो देखिए, बरसात का ये मौसम है और मानसून से पहले ही प्रशासनिक अधिकारियों के ये बड़े-बड़े दावे होते हैं कि तैयारियाँ तमाम पूरी कर ली गई हैं, लेकिन मानसून के सीजन में तस्वीरें कुछ ऐसी ही सामने आती हैं कि बरसात आने के बाद जगह-जगह जल जमाव की स्थिति पैदा हो जाती है। जगाधरी में भी कुछ यही हालात हैं। पानी की निकासी ना होने से ग्रामीणों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए Khabrain Abhi Tak के संवाददाता परवेज खान इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। परवेज का रुख करते हैं। परवेज, अब जाम लगा दिया गया है, क्या प्रशासनिक अधिकारियों की तरफ से किसी तरह का प्रयास हुआ है इस जाम को खुलवाने के लिए?
बिल्कुल आरती, सबसे पहले तो मैं वो वजह बताना चाहूँगा जिसकी वजह से जाम लगा है। आप मैं तस्वीरों में दिखाना चाहूँगा कि ये पंजेटो गांव और यहाँ पर जो गंदा पानी है नालियों का वो सड़क पर तालाब बनकर बह रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं दूर दूर तक जो है ये गंदा पानी गांव में अंदर घुस चुका है। ग्रामीण बार बार प्रशासन से मांग कर चुके हैं, बावजूद इसके अभी तक इसका समाधान नहीं हुआ है। हालांकि प्रशासन के अधिकारी यहाँ पर पहुंच चुके हैं, पुलिस भी है, प्रशासनिक अधिकारी अभी यहाँ पर आने वाले हैं, लेकिन आक्रोश गांव वालों में इतना है कि महिलाएं भी अब रोड जाम कर सड़क के बीचों बीच बैठ चुकी है। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि महिलाएं बीच में बैठकर धरना प्रदर्शन दे रही हैं। उनकी यही मांग है कि जब तक ये समस्या का समाधान नहीं होता तब तक उसका समस्या का समाधान नहीं होगा। इस वक्त मैं ताज़ा तस्वीर आपको दिखाना चाहूँगा। आ, आ, सबसे पहले महिलाओं से कुछ बात करता हूँ। आज ये जो धरना लगाया है इसकी क्या वजह है?
पानी खड़ा करेंगे गाड़ी, बच्चे बीमार हो रहे, पानी पीने के वाला भी खराब है जैसे नाले का पानी हुआ।
तो आपने पहले कभी किसी से गुहार लगाई है इसको लेकर?
हाँ, सबको लगाई, सब किसी को लगाई, कोई कुछ नहीं करता। हाँ,
तो आप कब तक ये रोड जाम रखें?
जब तक पानी नहीं निकलता। हाँ,
जवाब देंदा कुछ नहीं जवाब देंदा, वीडियो भी वीडियो भी नहीं कर रहा कुछ भी। हम तो उठते नहीं ही रहेंगे, पैर गल गए तो ड्यूटी पर चले जाने आने तो। और हम बच्चे ना छोड़न स्कूल में जाए, एक का सांप काट गया,
बच्चे घर बैठे मारे स्कूल
तो ये तो कहूँ एक का सांप काट गया बहू का, और वह अस्पताल में पड़ी जैली। और देखियो पानी क्या बुरा ले रहा, और थारे बच्चे जान लिखना कि लिखना उनमें
अभी तो प्रशासनिक अधिकारी यहाँ पर आए हुए हैं, उम्मीद है आपको कि आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा?
हो जाएगा जो करांगे, जो करा तो वो तो होगा,
अगर नहीं हुआ तो आप रोड जाम करोगे?
नहीं रहेंगे हम, नहीं उठते, हम तो चार दस दिन तक बैठेंगे।
हाँ, भूख हड़ताल पर बैठेंगे, रोटी भी नहीं खाते हम, चाहे हमने एक हफ्ते तक बैठे रहना ही हो रहा हम उरी बैठे रहेंगे, उठते नहीं रहते ना हम किसी नाल दे ना हम जान दे। मारे डंगर भी बंदे भी सारे गल गए, छोटे छोटे बच्चे घरों में बैठे, बच्चे मारे जड्डे जड्डे मना गोद में उठा के बस में कैसे बैठावा बताओ, बच्चे भी स्कूल ते घरों में बैठे।
आरती, ये प्रदर्शनकारी महिलाएं हैं जिनका कहना है कि जब तक समस्या का समाधान नहीं होगा हम यहां से उठने के लिए तैयार नहीं है, चाहे हमें भूख हड़ताल भी करनी पड़े तो हम भूख हड़ताल करेंगे। इसके अलावा कुछ और लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं। वहीं मैं दूसरी तस्वीर आपको दिखाना चाहूंगा, जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, ग्रामीण उनसे मिल रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं। आइए उनसे ही जान लेते हैं कि असल में क्या मांग है और वो क्या कहना चाहते हैं। और डीएसपी प्रमोद कुमार भी यहाँ पर मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। सीधे लाइव तस्वीरें, सीधे लाइव तस्वीरें आपके यहाँ पर चल रही है। हालांकि अधिकारी अभी भी बातचीत के लिए तैयार नहीं है, उनका कहना है कि अभी भी बातचीत हो रही है, देखते हैं समाधान क्या निकलता है। लेकिन ग्रामीणों की यही मांग है कि जब तक समस्या का समाधान नहीं होता तब तक हमारा ये धरना जारी रहेगा। आरती।
देखिए प्रवेश, एक तरफ तो पानी भरा है, लोगों को भारी परेशानी पेश आ रही है, अब रोड जाम कर दिया गया है, ऐसे में आम जनता को भी दिक्कतें पेश आ रही है। यहाँ पर जिन्होंने जाम लगाया है उनसे भी बात कीजिए और जिन लोगों को परेशानी आ रही है उनसे भी बात कीजिए और बताइए कि आखिर किस तरह से अब नजर आता है कि क्या समस्या का समाधान होगा या बिना समाधान के ही जाम खोल दिया जाएगा।
बिल्कुल आरती, मैं आपको दोनों तरह की तस्वीरें दिखाना चाहूँगा। इस तरफ आप देख सकते हैं कि इस तरफ भी लंबा roadjam लग चुका है, जो रास्ता जाम किया है उसकी वजह से लंबा जाम लग चुका है। वहीं मैं दूसरी तस्वीर भी आपको दिखाना चाहूँगा आरती की, दूसरी तरफ भी रोड करीब डेढ़ दो घंटे से ये जाम लगा हुआ है। जो लोग हैं वो हालांकि परेशान जरूर हो रहे हैं, लेकिन उनके पास इसके अलावा कोई और विकल्प नहीं है। हालांकि उन्होंने रास्ते जाने के लिए दूसरा रास्ता जरूर चुना हुआ है, लेकिन फिर भी उनको बैरंग वापस लौटना पड़ रहा है। ये तस्वीरें आपको दिखाना चाहूंगा कि कुछ लोग यहाँ पर आए थे, लेकिन ग्रामीणों ने उनको समझा बुझा के वापस पीछे की तरफ कर दिया है। कोशिश करेंगे उनसे बातचीत करने की कि कहाँ पर वो जाना चाहते थे और उन्हें क्यों वापस लौटाया गया है। बिल्कुल आरती, मैं आपको ताज़ा तस्वीरें यहाँ की दिखा रहा हूँ कि भाई साहब कहाँ जा रहे थे आप?
अब तो जी।
हाँ जी, बूढ़े चुंगी हॉस्पिटल। तो ये तो रास्ता बंद है, कहाँ आप कैसे जाओगे? कुछ और लोग भी आरती यहाँ पर है, उनसे ही बात करने की कोशिश करेंगे कि आप कहाँ जा रहे हैं भाई साहब?
जगाधरी जाना था भाई।
अच्छा, तो रास्ता तो बंद है,
रास्ता बंद है, अभी क्या करा बरानों के भी यार।
तो क्या पीछे से जाओगे?
इधर को जाएंगे बाहर वापसी।
तो छछरौली में तो नाका लगा हुआ था, वहाँ आपको पता नहीं लगा कि roadjam है?
ना वहाँ पता नहीं लगा है, इस चीज़ का नहीं पता था वहाँ।
बिल्कुल आरती, आपको यहाँ से जो वाहन चालक परेशान है उनसे ही बात कराई है। उनका ये कहना है कि हमें पता नहीं था, लेकिन अब हमें वापस जाना पड़ेगा।
जी
हालांकि जो वाहन चालक है उनको परेशानी जरूर रही है, हो रही है आरती।
बिल्कुल, वाहन चालकों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ग्रामीणों का प्रशासन पर बड़ा आरोप भी सामने आ रहा है। तो वही कहा जा रहा है कि प्रशासन अब प्रयास कर रहा है कि किसी तरह से इस जाम को खुलवाया जाए। क्या लगता है प्रवेश, क्या अब पहुंचे हैं यहाँ पर मौके पर पुलिस अधिकारी, बातचीत से समस्या का समाधान होगा क्या? जल्द ही जाम खुलेगा? क्योंकि देखिए लोगों को तो परेशानी हो रही है, इतना लंबा जाम लग गया है।
बिल्कुल आरती, मैं आपको बता दूं कि आपसे करीब करीब ढाई तीन घंटे से ये जाम लगा हुआ है। तीन तीन थानों के एसएचओ यहाँ पर मौजूद हैं। खुद ट्रैफिक एसएचओ प्रमोद कुमार भी यहाँ पर पहुंचे हैं। ग्रामीणों से लगातार वो बातचीत कर रहे हैं। हालांकि एसडीएम और बीडीपीओ को भी उनको यहाँ पर बुलाया गया है, वो अभी तक नहीं पहुंचे हैं। उसके बाद ही कुछ समस्या का समाधान हो सकता है। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि जब तक समस्या का समाधान नहीं होता तब तक हमारी जो ये roadjam है वो जारी रहेगा।
जी
इसके अलावा अगर हमें भूख हड़ताल भी करनी पड़े तो हम करेंगे, लेकिन इस समस्या का जो समाधान है वो जल्द से जल्द होना चाहिए।
जी बिल्कुल।